बिसमिल्लाइरमारी रहीम असलाम लीकुम डियर वीवर्स कैसे हैं अव्मीद करते हैं मिलकल ठीक होंगे मज़े में सदा बार खाने में आपका वेलकम और आज की जो रेसिपी है बहुत जबरस बनने वाली धाबा स्टाइल मुंग डाल जिसमें मैंने दो कप ऑईल लिया है औ दो मीडियम साइज के प्याज मैंने स्लाइस किये थे और उसको फ्राइब कर रही हूं मैं और इतना फ्राइब करेंगे कि इसका कलर जो है थोड़ा सा चेंज हो जाए हलका ब्राउन हो जाए लाइट गोल्डन सा उसके बाद अब हमने इसमें एड कर दिने हैं जिंजर गार करेंगे एक टोमाइटो और यह चॉप किया हूँ एड करेंगे हम अच्छी तरह से हमने इसको कर लेना है मिक्स और इसके बाद हम इसमें फिर स्पाइस एड करेंगे यह आपने जरूर ट्राइब करनी है बहुत जबदस बनती है और आपके साथ मैं यह रेसिपी शेयर कर र दाल मिर्च का पाउडर और यह आप अगर तीखा जादा खाते हैं तो इससे थोड़ी सी और ले सकते हैं लेकिन अच्छा मैंने जो मूंग दाल है वो बॉयल की हुई थी तो उसका जो पानी था वो मैंने रख लिया था जब जब मुझे जुरत पढ़ेगी पानी की तो मैं तकरीबन लेंगे और अच्छे से साथ साथ मिक्स करते जाएंगे जब आपको लगे के पानी डालना चाहिए तो आप मुंगी की दाल जो हमने वाइल की थी उसका पानी आपने फैकना नहीं है तो वो छिंटे उससे लगाते जाएंगे और हल्दी पाउडर हम ले रहे हैं हा साथी चिकन क्यूब एक पी से एड़ करेंगे और इसको अची तरह से हाथ से मैश करके तो इसको भूनेंगे तकरीबन साथ से आठ मिनट इतना फ्राई करेंगे कि इसका पानी भी खतम हो जाए और थोड़ा पानी अगर आपकी दाल में थोड़ी कसर हो तो आप पानी आड़ करके भूनेंगे तो इतना भूनेंगे कि इसका जो तेल है वो छोड़ दे ओयल निकलना शुरू हो जाए तो इसका मतलब है हमारी दाल फ्राई हो चुकी है और इससे हमने तकरीबन साथ से आठ मिनट हिला के हलकी आज पे भूनते रहना है और उसके बाद हम इसमें आड़ कर देंगे दो अंडे वो अड़ चारके इसको चीज़ तरह से हमने पकाना है अहिलाना है मिक्स करना थे अच्छी तरह से और आप जब यह बनाएंगे तो इसको आपने ज्यादा तेज आंच में नहीं बनाना क्यंके नीचे लग जाती है दाल फ bell rich child और अगर आपको हो जाएगी इन्शालला आपके साथ बहुत सारी जबदसी रेसिपीज शेयर करती रहोंगी और जो मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा उससे होगा कि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेग और हमारी तक्रीबन दाल होगी है रेड़ी और हरा धनिया एड़ कर रही हूँ एंड पर ये देखे आप ओल आगया साइड पर इसका मतलब हमारी दाल फ्राई हो चुकी है और इसको बास हमने दो से तीन मिन्ट फ्राई करना है ताकि अंडे मारे अच्छी तरह से पक जाए और इसको मिक्स कर दिया और आप हम इसको करेंगे सर्व तो इसकी लुक ही आपको बताएगी कि यह कैसी बनी है तो मुझे दे इजादत इस अपने पन के साथ कि आप अपने बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मेरी वीडियो अगर आपको यह पसंद आई हो रेसीपी पर नए है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ठैक्स फॉर वाचिंग तार अब तार अब अब झाल